सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि साल 2020 में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं। ये वीडियो स्पेशली बनाया गया है मेष राशि वाले बंधुओं के लिए, इसलिए मेष राशि वाले बंधु पूरे साल भर ये जो बातें हम आपको बताने जा रहे हैं वो ज़रूर करें और हम साथ में वो आपको बातें भी बताएंगे जो आपको नहीं करना चाहिए। बंधुओं, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके पूरे जीवन में धन, धान्य, ऐश्वर्य, सुख, हर तरह की चीज़ें बढ़ेंगी और जो भी दुख होंगी, परेशानी होंगी, निगेटिविटी होंगी, वो सब दूर चली जाएंगी। इस वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिरी तक अगर आप वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत सारी बातें अच्छे से पता चलेंगी। मेष राशि वाले बंधुओं तक इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें और अगर आप मेष राशि के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। बंधुओं, आपको नियमित रूप से मेष राशि वालों को हनुमान चालीसा और सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए और यदि स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो रही है तो बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए। परिवार के सदस्यों के बीच बहस करने से बचना चाहिए। अपने जीवन साथी का सम्मान करें और उनको उपहार देने से अनेक समस्याओं का निराकरण स्वयं हो जाएगा। अपनी ऊर्जा का सकारात्मक कार्यों के लिए उपयोग करें, नकारात्मक पक्ष को टाटा बाय बाय करें तो आपके लिए ठीक रहेगा। प्रेम संबंध को दृढ़ करने के लिए एक दूसरे को धार्मिक पुस्तक गिफ्ट में दें तो बहुत अच्छा रहेगा। शत्रुओं को बल से नहीं बुद्धि से परास्त करें। गुस्सा को त्याग दें तो बहुत अच्छा रहेगा और घर में आपको गुलाब का पौधा जरूर लगाना चाहिए। दोस्तों, आपको बता दें कि इस वर्ष धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी, साथ ही धार्मिक कार्यों में खर्चे भी आप करेंगे। जनवरी से सितंबर के मध्य अवश्य ही कोई लंबी यात्रा आप कर सकते हैं। विदेश यात्रा के लिए आपका मन बनेगा और आप इसके लिए योजना भी बनाएंगे। संतान के ऊपर आपको खर्च करना पड़ सकता है। संतान के स्वास्थ्य को लेकर आपको कुछ परेशानी हो सकती है। इस साल आप अपने कार्य को लेकर कुछ ज़्यादा व्यस्त रहेंगे। मान प्रतिष्ठा में वृद्धि हो सकती है। आय के स्रोत बढ़ेंगे। धन प्राप्त करने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। माता-पिता का सहयोग मिलेगा। आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहने वाला है। अपने मित्रों और भाई बंधु के साथ बहस करने से बचें। अपने जीवन साथी का आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है, इसलिए डॉक्टर की सलाह नितांत अपेक्षित है। संतान की कुछ गलत आदत आपको परेशानी में डाल सकती है। इस साल दसवें तथा एकादश भाव का स्वामी शनि कर्म स्थान में बैठा रहेगा, अतः ऐसी स्थिति में आपके रुके हुए सभी कार्य शीघ्र संपन्न होंगे। फिर भी आप अपने कार्यों के प्रति लापरवाही ना बरतें। गुरु धनु राशि में रहेंगे अतएव नौकरी की तलाश में है तो आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। वेतन वृद्धि या प्रमोशन से जुड़ा हुआ शुभ समाचार भी आपको मिल सकता है। व्यवसाय के मामले में यह वर्ष आपके लिए अच्छा रहेगा। सितंबर के बाद पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो सफलता मिलेगी तथा नए काम के लिए भी योजना बनेगी और उस पर कार्यान्वयन भी संभव है। कार्यस्थल की जिम्मेदारी को यथाशीघ्र पूरा करने की कोशिश करें। कार्यस्थल पर अपने सहकर्मियों की भावना का ख्याल रखें। मेष राशि वाले अनावश्यक खर्चों पर नियंत्रण रखने के लिए अभी से तैयार रहें। जनवरी में निवेश करने से बचना ही श्रेष्ठकर होगा। यह आर्थिक दृष्टि से अच्छा ही रहेगा। शेयर बाजार में निवेश करने से पहले अपने अच्छे समय का ख्याल कर लें तो अच्छा रहेगा। लॉटरी व सट्टेबाजी में धन हानि का योग है। स्टूडेंट्स के लिए यह साल बहुत ही अच्छा रहने वाला है, खासकर सितंबर मास तक। आपसे अनुरोध है कि सितंबर तक होने वाली कोई भी परीक्षा ना छोड़ें तथा अपनी पूरी ताकत प्रतियोगिता परीक्षा के लिए झोंक दीजिए, क्योंकि ऐसा अवसर फिर नहीं आने वाला है। विदेश शिक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। किसी भी संस्थान में एडमिशन लेने से पहले उसकी मान्यता के संबंध में पूरी जांच परख लें। जल्दीबाजी ना करें क्योंकि आपको धोखा हो सकता है। आपके पंचम भाव में अशुभ ग्रह होने से मर्यादा भंग हो सकती है, जिसके कारण अविश्वास पैदा होगा और रिश्तों में कड़वाहट आएगी। प्रेम संबंध टूट भी सकता है। अक्टूबर से स्थिति में परिवर्तन होगा। रिश्ते को जोड़ने का प्रयास करें, तोड़ने का नहीं। प्रेमी व प्रेमिका के प्रति आने वाले नकारात्मक सोच को गड्ढे में डाल दें तो ठीक रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह वर्ष मिश्रित फल देने वाला है। एक दो बार हॉस्पिटल का चक्कर तो लगेगा ही, शुगर की बीमारी से ग्रसित हो सकते हैं। पेट तथा गर्दन से संबंधित कोई परेशानी हो सकती है। सर्वाइकल के दर्द से परेशान हो सकते हैं। बंधुओं, ये था वीडियो मेष राशि के लिए, जिसमें हमने आपको बताया कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मेष राशि वाले बंधुओं के साथ ज़रूर शेयर करें। इस तरह के और भी वीडियोस पाने के लिए, मेष राशि के और भी वीडियोस पाने के लिए Deshi Bhakti चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखें।